नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आज रात साढ़े नौ बजे से इस राशि का अचानक चमक उठेगा भाग्य, मिलेगी अनेक प्रकार की बड़ी बड़ी खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से अब इन राशियों का भाग्य चमकने वाला है। इनका भाग्य अब सातवें आसमान पर रहने वाला है। भगवान भोलेनाथ इन राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गए हैं, जिससे इन राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और इन राशि वालों को मिलने वाली है अब बहुत बड़ी खुशखबरी, जिससे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, वो खुशनसीब और भाग्यशाली राशियाँ कौन-कौन सी है जिनको भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आज रात साढ़े नौ बजे से बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, बिल्कुल भी मिस ना करें। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं उन खुशनसीब भाग्यशाली राशियों के बारे में जिनका भाग्य अब भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आज रात साढ़े नौ बजे से चमकने वाला है और इन राशि वालों को मिलने वाली है अब बहुत बड़ी खुशखबरी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इसमें कोई भी शक नहीं है कि व्यक्ति के जीवन में ग्रहों का काफ़ी महत्व होता है। जी हाँ दोस्तों, जब व्यक्ति के जीवन में कुछ भी अच्छा या बुरा होता है तो उसमें ग्रहों का बहुत बड़ा हाथ होता है। गौरतलब है कि किसी व्यक्ति के जीवन में ग्रहों की स्थिति अनुकूल है तो उसके जीवन में सब कुछ अच्छा ही होता है। वहीं अगर ग्रहों की स्थिति अच्छी ना हो तो व्यक्ति के जीवन में दुखों का पहाड़ भी टूट सकता है। वहीं शास्त्रों के अनुसार भगवान शिव को इस पूरी सृष्टि का निर्माता कहा जाता है। केवल इतना ही नहीं, इसके अलावा भगवान शिव को देवों के देव महादेव भी कहा जाता है, भोले भंडारी कहा जाता है। यानी धार्मिक शास्त्रों के अनुसार भगवान शिव का स्थान बेहद उच्च है। हालांकि भगवान शिव स्वभाव से जितने भोले भाले माने जाते हैं उतने ही ज़्यादा उन्हें क्रोध भी आता है, मगर इसमें कोई भी शक नहीं है कि भगवान भोलेनाथ को खुश करना बेहद आसान है। जी हाँ दोस्तों, जिस व्यक्ति का, जिस व्यक्ति पर एक बार भगवान शिव की कृपा हो जाए, यकीनन उसका अच्छा समय आने से कोई नहीं रोक सकता। आज हम आपको ऐसी कुछ राशियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन पर भगवान शिव की असीम कृपा आज रात साढ़े नौ बजे से होने वाली है। अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो इन राशियों के जीवन में खुशियां ही खुशियां आने वाली है। तो दोस्तों चलिए अब बात करते हैं उन खुशनसीब, उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। साथ ही वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करें। साथ ही कमेंट में लिखें हर हर महादेव।
दोस्तों, पहली जो राशि आती है दोस्तों बता दे, वो है यहाँ पर वृषभ राशि। वृषभ राशि के आपको बता दें कि भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा आज रात साढ़े नौ बजे से होने वाली है। अचानक आपके तकदीर में भाग्य में वृद्धि देखने को मिलेगी और बदलाव देखने को मिलेगा। अब आपके जीवन में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होगी। भगवान भोलेनाथ की कृपा से कई महत्वपूर्ण का योजनाओं की शुरुआत कर सकते हैं। भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आप दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। अचानक भाग्य बदलेगा और मिलेगी अनेक प्रकार की बड़ी बड़ी खुशखबरी। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ की कृपा से आप सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि देखने को मिलेगी। घर परिवार में कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने का मौका मिलेगा। साथ ही जो अविवाहित जातक उनके नए रिश्ते आएँगे, नए रिश्तों की चर्चाएँ होंगी, कई महत्वपूर्ण बातें हो सकती हैं। अभी तक जो आपको कामयाबी नहीं मिल पा रही थी, अब आपकी कामयाबी दस्तक देगी। भगवान भोलेनाथ की कृपा से, असीम कृपा से अनेक प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर सिंह राशि। सिंह राशि के आपको बता दें कि आज रात साढ़े नौ बजे से भगवान भोलेनाथ की अपार कृपा दृष्टि बरसेगी, मिलेगी अनेकों प्रकार की बड़ी बड़ी खुशखबरी। दोस्तों बता दें कि इसमें संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा, जीवन साथी से मधुर संबंध रहेंगे। साथ ही कुछ महत्वपूर्ण कार्य जो काफ़ी समय से अधूरे हैं वो भी पूरे होने वाले हैं। कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से पेंडिंग थे। भगवान भोलेनाथ की कृपा से आज रात साढ़े नौ बजे से अब आपके भाग्य में अचानक बदलाव देखने को मिलेगा। अनेकों प्रकार की मिलेंगी बड़ी बड़ी खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि की आपको बता दें कि आज रात साढ़े नौ बजे से भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा इन राशियों पर रहने वाली है। बता दें कि इसमें साझेदारी में अगर कोई व्यापार कर रहे हैं तो बेहतरीन तरीके से लाभ देखने को मिलेगा। तो वहीं इसमें बैंक से कोई लोन वगैरह मंजूर होंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, अनेकों प्रकार की बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ प्राप्त करेंगे। जीवन में चल रही परेशानियाँ आपकी खत्म हो जाएगी। अब आपको अनेकों प्रकार की बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ मिलने वाली है। बता दें कि अब अगली जो राशि आती है दोस्तों, वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के आपको बताते कि आज रात साढ़े नौ बजे से अचानक भाग्य में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। अनेक प्रकार की स्थितियाँ आपके सामने हो सकती है। कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे थे। भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। समाज में आपकी प्रतिष्ठा और मान सम्मान में वृद्धि होगी। समाज में आपकी लोकप्रियता हासिल होगी। कुछ बेहतरीन कार्य कर सकते हैं। अधूरे कार्यों को पूरा करने का प्रयास करेंगे। भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आप सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और साथ ही राजनीतिक क्षेत्रों में जुड़ाव जुड़ाव और लगाव रख सकते हैं। राजनीति में आपकी एंट्री हो सकती है। बता दें कि इसमें रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, ऋण कर्जों से भी मुक्ति मिलेगी, अनेकों प्रकार के धन लाभ हो सकते हैं।
अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के को आज रात साढ़े नौ बजे से भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा दृष्टि बरसेगी। अनेकों प्रकार की लाभ देखने को मिलेंगे। जीवन में चल रही परेशानियाँ भगवान भोलेनाथ की कृपा से दूर होने वाली है। इसमें आप बता दें कि इसमें आप कुछ महत्वपूर्ण निर्णय और डिसीज़न लेने के लिए जाने जाएँगे। सामाजिक प्रतिष्ठा में आपकी वृद्धि देखने को मिलेगी। कुछ अच्छे कार्य कर सकते हैं। महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। जीवन में चल रही परेशानियाँ आपकी खत्म हो जाएगी। यानी कि इस समय आप जो भी कार्य करेंगे, जो भी निर्णय लेंगे, वो उचित होगा। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर कर्क राशि। कर्क राशि के आपको बता दें कि आज रात साढ़े नौ बजे से अचानक भाग में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। नई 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 योजनाओं का लाभ मिलेगा। साथ ही साथ इसमें आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन धन संपत्ति ऐश्वर्य में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। अचानक धन में यानी कि काफ़ी ज़्यादा वृद्धि देखने को मिलेगी और आपके जीवन में बदलाव देखने को मिलेगा। भगवान भोलेनाथ की कृपा से आज रात साढ़े नौ बजे से अचानक आपको धन की प्राप्ति होगी, अचानक भाग्य में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा और इस समय आप जो भी कार्य करेंगे, जो भी निर्णय लेंगे, वो काफ़ी उचित साबित होगा, यानी कि महत्वपूर्ण अवसर आपको प्राप्त होने वाले हैं। दिन दुगनी, रात चौगुनी तरक्की होगी, यानी कि नए अवसर के साथ साथ नए महत्वपूर्ण काम भी मिलेंगे। जो भी काम करेंगे उसमें आपकी प्रतिष्ठा और वृद्धि देखने को मिलेगी। हर महत्वपूर्ण कार्य आपका आसानी से पूरा हो जाएगा, यानी कि आप इसमें हर कार्यों में उपलब्धियाँ प्राप्त करेंगे। विशेष रूप से भगवान भोलेनाथ की कृपा से अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी और भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा से इसमें अवैध जातकों के लिए नए रिश्ते आएँगे। शुभ मंगल कार्य शादियों का आयोजन होगा। घर में शुभ मंगल धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा। दोस्तों, आज रात साढ़े नौ बजे से इस राशि का अचानक चमक उठेगा, भाग्य मिलेगी बड़ी खुशखबरी। इन राशियों के ऊपर भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा दृष्टि बनने वाली है। तो कमेंट में जरूर लिखें हर हर महादेव। साथ ही वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बेल आइकन को प्रेस जरूर करिए। हर हर महादेव।